Hey guys welcome back to my channel Sanju style vlogs to friends thumbnail और टाइटल देखिए आप लोगों को पता चल गया होगा कि मैं यह जो आपको बैट दिखरा है इसको चेंज करने वाली हूँ यानि कि इसका लुक चेंज करने वाली हूँ इसको एकदम से नया बनाने वाली हूँ इसका ट्रांस्फोर्मेशन करने वाली हू कि और पहले हमारा बैट वह कुछ ऐसा दिखता था हूँ ऊसके लिए सबसे पहले हमने इसका जो हैडबोल होता है वो चेंज करवाए है यह वाला है जो हम ने कारपेंटर से करवाया है तो बाकी जो भी कलर का को प्रrawdूार देखना था वह में से चूश किया है बस यह बेडरूम मेक ओवर वीडियो में जो मैंने मेमरी ट्री बनाया था उस पर मैंने लगाई थी तो यह एलेडी लाइट के बाद में बारी आती है बैड का जो चेंज करने की तो इसके लिए मैंने यह वोल स्टिकर आप इसको बोल सकते हो या फिर यह डेकल्स इनको बोलते हैं और यह फरनीचर पे लगाने के काम् में आती है मतलब फरनीचर के अलग से यह वोल पेपर आप इसको बोल सकते हो कुछ ऐसा है पेपर या स्टिकर इनको बोलते हैं तो वह मैंने मगवाया है तो यह वाला रोल जो मैं खोल रही हूं यह वाइट कलर का है और इसी को हम पेपर लगाने से पहले बैड को अच्छे से क्लीन कर लेना है यह रोल देख रहे हो यह 10 फिट लंबा है और 2 फिट यह मतलब चोड़ा इसकी विर्थो देख सकता आप यानि की चोड़ाई 2 फिट और वैसे यह 10 फिट लंबा है तो मेरा बैड जो है इसकी उंचाई जो है वह भी पहले बैड कराण मेरा इसकी आप काम चल गया और मेरी मानविक ने बहुत है और यह देखिए आप कैसे यहां पर लगाके बैठा है तो मैं यहां पेशिया है कितना मेरा लगेगा यहां पेपर इस साइड में सब साइड में तो मानविक ने हैं अच्छे से पकड़ कर आ तो मानविक का भी पूरा पूरा हाथ है इस बैड को कम्प्लीटली चेंज करने में तो अभी आप देख सकते हैं कैसे अच्छे से बैठा हुआ है और यह पेपर जो है मैंने एमेजन से मंगवाया है तो आप जब भी लगाओ तो आप कोई आपके पास क्रेडिट डेबिट जो भी कार्ड है वो आप ले लीजिए और बहुत ही ध्यान से आपको लगाना पड़ेगा थोड़ा टाइम आपको लगेगा इसमें जैसे कि आप दे चोटे-चोटे bubbles अगर आ रहे तो कोई बात नहीं अगर बड़े-बड़े आ रहे हैं तो आप मतलब लगाते टाइम ध्यान रखे और यह कार्ड से इसको हटाते रहें एक साइड का मेरा कम्प्रीट होने के बाद में मैं पहले यह वापस लगा देती हूं इसके बाद में इ डाइम से रहे आप किया है इसको पेपर को ही तो यह रहे है अभी एक साइड का हमारा लगत चुका है अभी मैं दूसरी साइड से लगाऊंगी तुमारी यह नहीं पर दण बाद मेरा एक दम से ही मतलब जो माइक का की फिनिश्ग हो तै है एक रहे ही नगर आति है और ऐसे लगता ही नहीं कि आपने कोई पेपर लगाया है और यह waterproof होता है तो और shining भी होती है इसमें बहुत अच्छी तो लगाने के बाद बहुत अच्छा लगता है तो आप देख सकते हो इसमें shining मतलब जैसे sun mike का जो होती है उसकी shining होती है वैसे सेम इसकी भी होती है तो देखके बाद में बैट जो है बहुत ही सुन्दर लगने लगा है हमारा और एकदम से चेंज हो गया है और वह वाला बैट जो मतलब पहले जो यह बैट था जो पहले ब्लैक ब्लैक कलर का सा था तो उसका पीछे का जो हैड़ बोर्ड है उसका भी वह कुशनिंग अच्छी सी नहीं थी इसलिए हमने यह चेंज करने का सोचा है तो देखे कितना अच्छा लग रहा है अभी तो पहले जो मैं लगा रही थी तब तो बहुत सारा मैसिव हो रखा था रूम अभी है मैं आप लोगों को यह बैट शीट और यह चेंज करके फिर दिखाती हूं और पीछे की LED लाइट वह जो जड़ा रख है मैंने तो आप देख सकते हो कितनी अच्छी लगए वह रही है नोगे रोश्णि है अभी फिर भी कितने अच्छी दिख रही है और हम च dieseफित बहुत संदर लग रहा है देखने सबको बहुत पसंद आया है सबने जिसके पास भी मैंने फोटो पेजी सब बोल रहे है कि अच्छा आपने नया बैड लिया है पर बैड हमारा वही है बस इसको थोड़ा सो मतलब छोटी-छोटी चीजों से ही हमने नया बनाया है और यह हमारी पीछे की LED लाइट्स जो कि थोड़ा सा अंधेरा होने के बाद कुछ ऐसी दिखती है और यह LED लाइट्स मेरी एक साल पुरानी थी जो कि बीच में से टूट गई थी मतलब बहुत लंबी थी पहले यह बीच में से टूट गई थी तो इतनी ही यह जल रही थी तो इतनी मतलब पूरे बैड पे अच्छे से इसने कवर कर लिया है पीछे का और पूरे बैड पे अच्छे से आ गई थी तो यह मैंने लगा दी और इसके साइड में मैंने यह फ्लावर वास रख दिया है तो और भी सुंदर लगने लगा है हमारा बैड और बैड रूम तो धी तो कमेंट करके जरूर बताना कि पहले वाला कैसा लग रहा था और अब कैसा लग रहा है तो और भी आगे इस बैडरूम का मेकवर देखने के लिए मेरे चनल पर बने रही है और मैं और भी अच्छी डियाइवाई वीडियो लाती रहूंगी तो चलिए फिर अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई